हेलो एवरीवन, मैं प्रतिभा चौहान आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे यूट्यूब चैनल legalwings में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आरजेएस 21 में जो एग्ज़ाम होने वाला है उसकी कंप्लीट स्ट्रैटेजी को लेकर के, ठीक है। तो अभी कुछ बच्चों ये भी सोच रहे होंगे कि एग्ज़ाम का कोई नोटिफिकेशन आया नहीं है, डेट अभी अनाउंस नहीं हुई है, तो अभी से ये क्या मैम बता रही हैं, ठीक है। तो देखिए, आप सभी लोग जानते हैं अच्छी तरह से कि हर चीज़ एक टाइम लेती है, एक तैयारी, अच्छी तैयारी जो होती है जिसमें आप पैनिक नहीं करेंगे वो टाइम लेती है। ओके, जैसे कि मैंने एमपी की एक, अ, वीडियो बनाई थी स्ट्रैटेजी की, वो कंप्लीट थी पीटी और मेंस को लेकर के, तो वो मैंने सितंबर में बनाई थी, ठीक है, और वो बनाई थी अप टू दिसंबर तक के लिए कि दिसंबर में आपका कोर्स वगैरह सब कुछ हो जाएगा। लेकिन देखिए सितंबर टू दिसंबर कितना समय मिला, काफ़ी समय मिला, बट काफ़ी बच्चों ने उसको सीरियसली नहीं लिया और अब जब डेट आई है 20 दिन, तो डिमांड करते हैं कि मैम कैसे पढ़ें, क्या पढ़ें, ठीक है। तो ये चीज़ मैं कहती हूँ हर चीज़ समय लेती है। एक किसान होता है, वो उसमें भी मैंने एग्जाम्पल दिया था, किसान एक फसल जो है बोता है, उसको काटने का जो समय आता है वो लगता है छः महीने, कम से कम छः महीने जो गेहूँ की या बड़ी फसल जो होती है उसको काटने में, तो वो वेट करता है, फिर उसके बाद मार्केट में बेचता है, तब जाके कहीं उसके पास क्या आता है, मनी आता है, जिससे वो अपने खर्चे चलाता है, कितना वेट करता है, राइट। तो ये तो आपकी पूरी लाइफ टाइम का सवाल है, आपको नौकरी मिलेगी, एक पद मिलेगा, एक रुतबा मिलेगा। उसके बाद हम बात करते हैं कि और भी कई चीज़ें ऐसी होती हैं तो जिनमें टाइम लगता है, तो आप इतना जल्दबाजी मत बनाया कीजिए। हाँ, एक महीने में होता है, क्या होता है, रिवीजन होता है, वो स्ट्रैटेजी काम आती है सिर्फ और सिर्फ रिवीजन के लिए। पढ़ने के लिए जो होता है डेप्थ में चाहिए होता है, डिटेल में चाहिए होता है, तो छः महीने तीन महीने इतना तो लगेगा ही लगेगा। ओके, अब ये जो स्ट्रैटेजी है वो हम आरजेएस के लिए लेकर आए हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं कैसे कैसे क्या क्या रहने वाला है। लेकिन उससे पहले आप ये समझिए, आ, अगर जो बच्चे कम्प्लीटली आरजेएस के लिए डिवोटेड हैं, ये पहली बात तो उनके लिए है, दूसरा उनके लिए भी है जिन्होंने अदर स्टेट का कोई फॉर्म अभी तक नहीं भरा था, या वो बच्चे जो जुलाई में या जून में जिनका एलएलबी कंप्लीट होने वाला है, ठीक है। तो ये उन बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा रहेगी, क्योंकि ये इस वीडियो में मैंने सिर्फ और सिर्फ आरजेएस को लेकर के ही बात की है। जैसे कि जो मेरी ऑफलाइन कोचिंग है जहाँ पर वो बच्चे आएँगे तो उनको लेकर के टारगेट होके मैं कैसे आरजेएस के लिए ही बिल्कुल स्टडी करवाऊंगी स्टेप बाय स्टेप, तो उ-, बिल्कुल वही उनके लिए स्टूडेंट के लिए है, वही आपके लिए, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज के बाद आपके पास कितने समय है, आज आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मान के चलते हैं कल से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और एक और चीज़ इंपॉर्टेंट, मान लीजिए आप ये वीडियो मेरा दस दिन बाद देखते हैं, पंद्रह दिन बाद देखते हैं, तो आपको पैनिक करने की क्या ज़रूरत होती है। थोड़ा सा दिमाग अप्लाई करो, अ, ठंडे रहा करो कि, अ, मतलब दस दिन छूट गए तो आप थोड़े स्पीड बढ़ा लो, पहली बात, या तो स्पीड बढ़ा सकते हो। जैसे मैंने किसी सब्जेक्ट को दस दिन का टाइम दिया तो आप सात दिन में, छः दिन में कंप्लीट कर सकते हो।
या आप ये जो दस दिन छूट गया इसको छोड़ो, जहाँ से चल रहा है, जो जहाँ से आपने मेरा वीडियो देखा है वहाँ से आप कंटिन्यू स्टडी कर सकते हो। तो थोड़ा बहुत मॉडिफाई कर लिया करो, कोई दिक्कत नहीं होती, ठीक है। तो आज आज से हम स्टार्ट करते हैं, तो मान के चलते हैं एक मार्च से आपके पास समय है, है ना। और हम ये मान के चलते हैं कि आरजेएस का जो टाइम है वो जुलाई में एग्जाम करवाते हैं, तीन चार साल से देख रहे हैं पीटी का। तो हम ये मान के चलें सेकेंड जुलाई जो है, सॉरी सेकेंड ऑफ संडे जुलाई का वो है, इलेवेंथ को पड़ रहा है, तो इलेवेंथ को हम मान के चलते हैं आपका प्री एग्जाम हो रहा है। तो जून जून तक पढ़ना है, जुलाई के दस दिन आपको छोड़ने हैं, उन दिनों क्या करना है वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब देखिए आप, आपके पास क्या है, कंप्लीट मार्च है। बहुत ध्यान से समझिएगा, पहले समझ लो, इसका पीडीएफ, कंप्लीट पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल हो जाएगा। आपके पास मार्च है, आपके पास अप्रैल है, आपके पास मई है, तीन महीने। अब आप कहोगे मैडम जून कहाँ गया? जून जो है आपको कंप्लीट जून सिर्फ और सिर्फ प्री का पढ़ना है। हमेशा गांठ बांध लो, बार बार ये चीज़ समझाती हूँ मैं, जब भी आपका एग्जाम की डेट आ जाए आप खूब पढ़िए, सब तरह का पढ़िए, लेकिन एग्जाम से एक महीना पहले, ठीक है, एक महीना पहले मेंस, ड्राफ्टिंग, जजमेंट सब छोड़ दो। क्या पढ़ो, सिर्फ और सिर्फ प्री का पढ़ो, सिर्फ प्री का पढ़ो। अगर आपने आपका पीटी क्लियर नहीं हुआ तो मेंस के रजिस्टर, नोट सब बर्बाद है, कोई काम नहीं आएगा, धूल मिट्टी, अगले साल का नंबर लगाएगा, ठीक है। तो पीटी एक महीना कंप्लीट डिवोटेड हो जाओ प्री के लिए, सब छोड़ देना, वहीं के वहीं छोड़ देना जहां डेट आए, और फिर प्री की तैयारी पे लग जाना। क्वेश्चन दिन भर में क्वेश्चन सॉल्व करना है, रिवीजन करना है, मल्टीपल रिवीजन, एक महीना कंप्लीटली आपको प्री के लिए देना है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करो। आज मतलब कल से आप स्टार्ट करोगे, एक मार्च है, एक मार्च से लेकर इकतीस मई तक आपको करना है। टोटल 92 डेज मिलते हैं, लेकिन हम मान के चलते हैं 90 डेज, क्योंकि दो दिन ऊपर नीचे हो जाते हैं। और इस शेड्यूल को आपको ब्रेक नहीं करना है। जून का महीना पूरा का पूरा आपको प्री एग्जाम के लिए पढ़ना है। तो अब हम देखते हैं ए, ये मार्च से लेकर मई तक आप प्री मेंस दोनों का किस तरह पढ़ेंगे। आपको क्या करना है, डिवाइड करना है। ब्लॉक में मैंने डिवाइड किया है। मेजर सब्जेक्ट्स जो है आपको फोर आवर्स डेली पढ़ने हैं, minor subjects two hours daily पढ़ने हैं, English language one hour daily पढ़नी है और हिंदी वन आवर डेली पढ़नी है। जब आप एक घंटा पढ़ते हो तो रोज लगता है अरे यार क्या होगा एक घंटे में, लेकिन जब ये एक घंटा रोज देते हो तो देखिए नाइन्टी डेज, नाइन्टी आवर्स, एक दिन में एक घंटा पढ़ के आपने नब्बे घंटे दिए, समझ रहे हो नब्बे घंटे का मतलब। और नब्बे घंटे में आप बहुत अच्छी, जब एक जैसे कहते हैं ना कछुए की तरह धीरे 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 चलना, लेकिन पता नहीं चलता कि वो धीरे धीरे करके इतनी लंबी दूरी तय कर चुका है, ठीक है। तो आपको पैनिक नहीं होना है, ये वाला टाइम टेबल ऐसा ही है कि आपको कंटिन्यूटी बना के रखनी पड़ेगी तो ही ये वर्क करेगा, ठीक है। तो आप देखिए मैंने कितना टाइम यहाँ पे निकाला है, चार दो छः सात आठ। अब बताओ चौबीस घंटे में से आठ घंटे नहीं निकाल सकते? हाँ, जज बनना है, इससे ज़्यादा तो आपको ऑफिस में जज बनने के बाद बैठना पड़ेगा।
ठीक है। तो आठ घंटे निकालने हैं आपको, निकाल सकते हो, बहुत इजीली निकाल सकते हो। अब उसके बाद आपको जो है मेजर सब्जेक्ट्स में क्या है, माइनर सब्जेक्ट्स में क्या है, वैसे तो आपको पता है, लेकिन फिर भी मैंने ये यहाँ पर एक बार बना लिया है। तो देखो क्या क्या आता है। मेजर सब्जेक्ट्स और माइनर सब्जेक्ट टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। मेजर में आपके evidence, IPC, CrPC, CPC, constitution, contract और टीपीए ये आते हैं। माइनर में limitation, SRA, JJ, domestic violence, probation, NI और interpretation of statute ये आते हैं, ठीक है। एविडेंस दोनों जगह सिविल में भी आएगा, क्रिमिनल में भी आएगा। और राजस्थान की एक खास बात है, जब नोटिफिकेशन आएगा आरजेएस का तभी उसमें कुछ सब्जेक्ट ऐड हो सकते हैं या इनमें से कोई माइनस हो सकते हैं। ये बिल्कुल हर साल कुछ ना कुछ नए सब्जेक्ट आते ही हैं। और ये जो सिलेबस है ये भी पिछले साल का है, उससे पहले 45 एक्ट्स हुआ करते थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आता है कि आपको कितने दिन कौन सा कौन सा क्या क्या सब्जेक्ट्स पढ़ना है। तो ये रही वो लिस्ट, नोट मत करो, सिर्फ समझो, इसको समझना है, बार बार वीडियो थोड़ी देखोगे, इसको समझो अच्छे से। और ये पूरा पीडीएफ जैसे आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पे, तो उससे डाउनलोड करके अपने कॉपी पे लिखना और अपने रूम में पेस्ट कर लेना। एविडेंस को दस दिन देने हैं, कॉन्ट्रैक्ट को दस दिन देने हैं। अब बच्चे हंस रहे होंगे, एविडेंस तो हमने पहले से पढ़ा हुआ है, दस दिन में क्या है, ठीक है। टीपी को दस दिन देना है, आईपीसी को ट्वेंटी ट्वेंटी और मेजर सब्जेक्ट जितने थे उनको ट्वेंटी ट्वेंटी, कॉन्स्टिट्यूशन डेली आधा घंटा एक घंटा डेली कॉन्स्टिट्यूशन निकालना है, ठीक है। अब आप इनको कैसे करोगे दस दिन में, है ना। देखो एविडेंस पढ़ा, लेट सपोज आज आपने पढ़ा धारा एक से लेकर दस तक, ठीक है, या पंद्रह तक, जितना है उतना पढ़ लिया, क्योंकि चार घंटे दिए ना हमने मेजर को, बहुत आसानी से पढ़ लेंगे। ये उन बच्चों के लिए भी है जो बिगिनर हैं, फ्रेशर हैं, जो आज भी पढ़ना, आज से ही बेयर एक्ट खरीद के लेकर आ रहे हैं, उनके लिए भी ये काम करने वाला है, ठीक है। तो आपको एक से दस धारा पढ़ी, उस एक से दस धारा में प्री में बनने वाले कितने क्वेश्चन होते हैं वो आपने लगा लिए। दूसरा मेंस में कितने क्वेश्चन बनते हैं, एक या दो। रोज पढ़ोगे तो मेंस के इतने आंसर नहीं बनेंगे, एक या दो। एक से दस में आप भी जानते हो कितने आंसर बनते हैं, वो तुरंत फटाफट जो रजिस्टर बनाया उसमें लिख लो, ठीक है। रोज ये प्रैक्टिस करोगे, आपका देखना एक महीने बाद पता नहीं चलेगा कि आपके आपके कितने कितने सब्जेक्ट्स मेंस और प्री के अकॉर्डिंग रेडी हो गए। अगर प्री के एमसीक्यू नहीं भी लगा पा रहे हो, टाइम टेकिंग है, तो मेंस लिख लो। मेंस का आपको बाद में लिखने का समय भी नहीं मिलेगा और अभी लिख लोगे तो समय बच जाएगा। प्री के लिए तो आपको एक महीना प्रैक्टिस करनी ही है, है ना। तो प्री के नहीं होता है तो वो छोड़ दो, मेन्स के लिख लो अभी के अभी, ठीक है। अगले दिन एक से दस पढ़ लिया, अगले दिन क्या पढ़ोगे आप, ग्यारह से लेकर बीस या पच्चीस, है ना, तो उसके मेंस के आंसर लिख लिए, राइट। मेजर सब्जेक्ट्स में हमने बीस दिन दिए हैं। उसके बाद देखिए आपको क्या करना है, माइनर सब्जेक्ट्स जो बचते हैं अब आपके, माइनर के लिए मैंने दो घंटा डेली निकाला था, ठीक है, दो घंटे डेली हैं, तो माइनर भी आपके पास नब्बे दिन बचते हैं। तो क्या करना है आपको अपनी अकॉर्डिंग स्पीड, मतलब कि मान लीजिए प्रोबेशन एक्ट है, उसमें तो अठारह ही सेक्शन है, है ना, तो आप कितने दिन में कर सकते हैं, तीन दिन में बहुत अच्छे से हो जाएंगे, तीन दिन में दो घंटे भी तो दिए हैं मैंने माइनर के लिए।
और ये देखो, ये शेड्यूल जो है ये मैंने जनरल बनाया है, मुझे क्या पता कौन सा बच्चा कहाँ इसको देख रहा है, किन हालात में, किन कंडीशन पे, उसके पास क्या है क्या नहीं है, कौन सी कोचिंग लेता है, नहीं ना। तो आप इस सबको क्या कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग मॉडिफाई कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। कोई मॉर्निंग में सुबह जल्दी नहीं उठ पाता है तो नाइट में पढ़ ले, कोई सुबह जल्दी उठ जाता है तो पाँच बजे उठ के पढ़ ले। उसको चार घंटे मेजर पढ़ने हैं चौबीस घंटे में से, बस सीधी सी बात इतनी है। अब क्या करना है आपको, मॉडिफिकेशन कैसे कर सकते हो। माइनर के जो दो घंटे, मान लीजिए किसी ने प्रोबेशन पहले से पढ़ा हुआ, उसने एक घंटे में पूरा ही प्रोबेशन कर लिया, तो बाकी के एक घंटा बचा हुआ माइनर का जो आंसर बचा हुआ है मेजर का, वो आप आंसर कंप्लीट कर सकते हो। उस एक बचे हुए घंटे में प्री के क्वेश्चन लगा सकते हो, उस एक बचे हुए घंटे में अगले दिन का नेक्स्ट डे का पढ़ सकते हो, ठीक है। ज़रूरी थोड़ी नब्बे दिन में ही कोर्स करो, आप अस्सी दिन में कर सकते हो, सेवेंटी फाइव डेज में कर सकते हो, ये तो आपकी स्पीड पे डिपेंड करता है, ठीक है। इंग्लिश पढ़ सकते हो, किसी का इंग्लिश हिंदी वीक है तो वो पढ़ सकता है उसे एक एक्स्ट्रा घंटे में। इतना तो थोड़ा सा अब आपको लॉजिक समझ में आना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं हम लैंग्वेज के ऊपर। तो इंग्लिश आपके पंद्रह नंबर की प्री में आएगी, हिंदी पंद्रह नंबर की प्री में आएगी, मेंस में पचास नंबर की इंग्लिश आएगी और पचास नंबर की ही हिंदी आएगी मेंस में। और इसमें क्या आएगा, सिर्फ ऐसे लिखने के लिए आएगा। तो ग्रामर पोर्शन भी इंपॉर्टेंट है और ऐसे राइटिंग भी इंपॉर्टेंट है। अब क्या करें भाई इसको, तो आपको क्या करना है, देखिए सैटरडे संडे फ्राइडे तक तो मंडे टू फ्राइडे आपको ग्रामर एरिया पढ़ना है और ऐसे राइटिंग करनी है ओनली सैटरडे एंड संडे, ठीक है। कब करनी है, सैटरडे और संडे को आपको ऐसे राइटिंग करनी है, राइट। और जब तक डेट अनाउंस नहीं हो जाती, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तब तक आपको टॉपिक पढ़ना है, उसके पीवाईक्यू लगाने हैं और मेंस के आंसर लिख लेने हैं। समझ में आ गया क्या करना है। चलिए अब हम देखते हैं दिन के अकॉर्डिंग आपका टाइम टेबल कैसे रहने वाला है। अगर कोई बच्चा सुबह टाइम पे उठ जाता है तो मैं मान के चलती हूँ आठ बजे पढ़ने बैठ सकता है। अगर सुबह एक घंटा एक्सरसाइज, मॉर्निंग वॉक या जो भी कुछ करता है, छः बजे भी उठता है, सात बजे भी उठता है, तो आठ बजे पढ़ने बैठ सकता है, बहुत अच्छा समय है। और अभी थोड़ी सर्दी भी इतनी नहीं है तो आप आठ बजे से बारह बजे तक पढ़िए। लेकिन अगर आप बहुत जल्दी उठ, थोड़ा टाइम और मान लीजिए अप्रैल हो जाएगा, मई हो जाएगा, तो आप पाँच बजे भी पढ़ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उस समय इतना वो नहीं रहता है। फिर आप दो बजे, बारह बजे से लेकर तीन बजे तक फुल रेस्ट करो। कोई बाहर पीजी में रहता है लेट सपोज, तो उसे खाना भी बनाना है, कोई और काम भी करने हैं, ठीक है, <clears throat> अदर चीज़ें भी होती हैं, तो आप पूरा खाना खाइए, पूरा रेस्ट करिए बारह से तीन बजे तक। कितना टाइम दिया रेस्ट करने का। उसके बाद आपको तीन से छः फिर से तीन घंटे पढ़ने हैं, दो घंटे का माइनर और एक घंटे का इंग्लिश लैंग्वेज पढ़नी है, ठीक है। उसके बाद आपको छः से सात एक घंटा रेस्ट करना है। कहते हैं ना शाम के टाइम पे कि पढ़ना नहीं चाहिए, ये है वो है, तो वो भी मान्यता है। आप अपना मॉर्निंग वॉक कर सकते हो, योगा कर सकते हो, घूम सकते हो, रेस्ट कर सकते हो, यूट्यूब वीडियो देख सकते हो, लेकिन एक टाइम जो फिक्स है आपका कि सिक्स टू सेवन, तो आप उसी एक घंटे में देखिए। ये नहीं है कि छः बजे से सात बजे का टाइम था, ये बज गए ग्यारह, छः से ग्यारह तक यूट्यूब देख रहे हैं। अपने मन को कंट्रोल तो आपको खुद ही करना पड़ेगा, ठीक है।
फिर उसके बाद आता है सात से आठ बजे रात को आपको हिंदी पढ़नी है एक घंटा। देखिए कितना आपके पास फ्री हो गए, कितने जल्दी फ्री हो गए। सुबह एक तो मान लीजिए कोई बच्चा छः बजे उठ रहा है तो छः से आठ दो घंटा यहाँ फ्री है वो, और रात को आठ बजे पूरा मैम ने बताया तो उस अकॉर्डिंग फ्री हो गया। तो कौन सो जाता है आठ बजे? कोई सोता है? नहीं सोता। यहाँ आठ बजे के बाद से लेकर मैं मान के चलती हूँ ग्यारह बजे तक तो कोई सोता नहीं है, ठीक है। आठ से ग्यारह यहाँ वो बच्चा फ्री है। तो मान लीजिए किसी ने और कोई फॉर्म भर रखा है, एमपी का भर रखा है या हरियाणा का है या किसी और स्टेट का एग्जाम आने वाला है, तो वो यहाँ पे स्टडी कर सकता है, क्यों नहीं कर सकता? करने वाला होना चाहिए। और फिर ये देखो, ये दिन का टाइम बारह से तीन तो बहुत बड़ा होता है, ये भी टाइम यूज़ कर सकते हो, कोई टिफ़िन बना सकता है, जो जो काम आपके लिए कोई और कर सकता है, जैसे आपके कपड़े धोना, आप खुद धोओगे या कोई और धोए आपसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा ना। कपड़े धोने का काम हुआ, खाना बनाने का काम हुआ, कुकिंग का जो होता है, झाड़ू पोछा, प्रिंट आउट निकालने का काम है, कॉपी पेंसिल लाने का सब, ये जो कोई काम आपके लिए कोई और कर सकता है वो दूसरों से करवा लो, पैसे देके, पैसा दोबारा आ सकता है बट टाइम वापस नहीं आता। लेकिन कुछ ऐसे काम होते हैं ना जो आपके अलावा कोई और कर ही नहीं सकता, जैसे पढ़ना, सोना, ठीक है, यूट्यूब के वीडियो देख के समझना, स्ट्रैटेजी बनाना, टाइम टेबल बनाना, कोई बुक परचेज करनी है तो वो छांटना आप ही कर सकते हो। और डेली रूटीन के जो पर्सनल <laughs> वर्क होते हैं वो भी आपके अलावा और कोई नहीं कर सकता है, राइट। तो ये आपको समझ में आ गया कैसे कैसे पढ़ना है, कितने बजे से कितने बजे तक। और ये आप मॉडिफाई भी कर सकते हो, सुबह आठ बजे नहीं उठ पा रहे हो भाई, कोई उठता ही दस बजे है तो डेफिनेटली वो रात को दो से तीन बजे तक तो पढ़ता ही पढ़ता है, ठीक है। आपके पास देख लो इतना समय होने के बाद भी कितना बच गया, सुबह नौ से ग्यारह बजे, रात के ग्यारह बजे तक का समय बच गया और सुबह का भी बच गया, तो ये चार घंटे भी बच गए। इसके अलावा आप इतने सारे काम एक्स्ट्रा कर सकते हो, राइट। अब हम लास्ट में देख लेते हैं टॉप पॉइंट पॉइंट्स जो आपको डूज एंड डोंट्स क्या करना है और क्या नहीं करना है। तो सबसे पहले क्या कर लीजिए, हर स्टेट की अपनी अपनी स्ट्रैटेजी होती है, क्वेश्चन का पैटर्न अलग होता है। मान लीजिए वही आईपीसी पूरे हिंदुस्तान में सब जगह आ रही है, लेकिन राजस्थान में क्वेश्चन पूछने का तरीका बिल्कुल अलग होता है और यूपी में क्वेश्चन पूछने का तरीका बिल्कुल अलग होता है। तो आपको क्या होना चाहिए, उस स्टेट के आपके पास एग्जाम पेपर होने चाहिए। तो आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर के पेपर्स कलेक्ट कर लीजिए, पीटी के भी और मेंस के भी। कोई भी एक बुक ले लो, कोई भी एक प्रैक्टिस की बुक, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश मीडियम में, हिंदी मीडियम वाले हिंदी मीडियम में। ज़रूरी नहीं है कि तीन चार ऑथर की ले ली, चार बुक करी एक भी नहीं, बट बुक ऐसी लो जिसमें टॉपिक वाइज क्वेश्चन हो, कोई सी भी ले लो, सब एक जैसी है, ठीक है। ड्राफ्टिंग को क्या करना है आपको, सैटरडे संडे, क्योंकि राजस्थान में ड्राफ्टिंग आ रही है, बाद में आप परेशान हो जाओगे, इसलिए सैटरडे संडे को करिए। और बुक परचेज करने का भी है ना, तो जैसे मान लो अभी आपके पास लेट सपोज बुक ए है, ठीक है, इतने में कोई कोचिंग वाला बताता है या यूट्यूब चैनल बताता है या कोई सेलेक्टेड कैंडिडेट बता देता है, तो अपने मन को नहीं मारना, पहले ये बुक कंप्लीट कर लो फिर दूसरी परचेज कर लो, ठीक है।
फिर उसके बाद क्या करना है, लिमिटेड बुक्स रखिए, नोट्स रखिए अपने पास, लिमिटेड सोर्स रहेंगे, रिवीजन में बहुत हेल्प रहेगा। अपनी लैंग्वेज में फोकस रखिए, मतलब बोलने वाली लैंग्वेज नहीं, इंग्लिश और हिंदी, बिकॉज राजस्थान में इंग्लिश और हिंदी क्या है, नैया पार भी लगाती है और नैया डुबो भी देती है। अपना कोर्स जो है तीन महीना जो हमने टारगेट रखा है नाइन्टी डेज इसमें कंप्लीट करने की कोशिश करो तो बहुत बहुत अच्छा है, क्योंकि जून पूरा आपको मिल जाएगा। मान लीजिए ग्यारह जुलाई को पेपर नहीं होता है, बीस जुलाई को होता है, इक्कीस को होता है, तो आपको हेल्प मिल गई ना। एक महीना आपको कम्प्लीटली प्री के लिए देना है, इस चीज़ को ख़त्म करना ही नहीं है। मेंस की जो आंसर राइटिंग है उसको हैंड टू हैंड कर लो, जो मैंने बताया था ना, टॉपिक पढ़ा और तुरंत मेंस, एक दिन में एक मेंस का आंसर लिखोगे चलेगा और लिख भी लोगे, लेकिन ये जब इकट्ठे लिखने बैठोगे ना, पचास क्वेश्चन लिखने हैं पाँच दिन में, लो लग गई लंका, और अच्छे से भी नहीं लिखा जाएगा, मतलब आपका कंटेंट क्वालिटी नहीं होगी। और इस शेड्यूल को ब्रेक नहीं करना है, सबसे बड़ा तो डोंट यही है कि इस शेड्यूल को do not break this schedule, ठीक है। और पैनिक नहीं होना है, अपनी शिफ्ट बार बार चेंज मत करो, मतलब कि अब ऐसे पढ़ूंगा अब ऐसे पढ़ूंगा। हमेशा याद रखना शुरू के सेवन डेज आपको पढ़ने में बहुत प्रॉब्लम आती है, कोई भी टाइम टेबल कोई भी शेड्यूल बनाने में, लेकिन आप सात दिन जब कर लेते हो तो उसको पंद्रह दिन तक फॉलो कर लो स्ट्रिक्टली, और बाकी के इक्कीस दिन और। तो जब आपने कोई चीज़ इक्कीस दिन तक फॉलो कर ली तो वो आपकी हैबिट बन जाती है और आप नॉर्मल रूटीन में आ जाते हो, फिर नेक्स्ट उसमें आपको दिक्कत नहीं होती है। शुरू के सेवन डेज बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। ये कंप्लीट पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल हो जाएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। आप हमारे चैनल को लाइक कर लीजिए इस वीडियो को और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आपको वहाँ पे न्यू वीडियोज़ की अपडेट मिल जाएगी। Thank you so much. और कोई भी आपकी क्वेरी हो तो आप उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, ठीक है। बाकी जो एज रिलेटेड मैटर्स होते हैं, रिजर्वेशन के मैटर्स होते हैं, सिलेबस के मैटर्स होते हैं, वो एग्जैक्ट नोटिफिकेशन आने पर ही पता चलता है, बिकॉज आरजेएस जो है वहाँ पर हर साल नए नए नोटिफिकेशन में नए नए चेंजेस करती रहती है, ठीक है। Thank you so much.